आदी काल से ही इस धर्ती पर रहने वाले लोगों की दिल्चस्ति हमेशा ये जानने में रही है कि इस लोग के लावा क्या कोई दूसरे लोग भी है जहां कोई जीव रहते है विज्ञान और विज्ञानी को निरंत और खोज कर रहे है एलियंस के अस्तित्तों का दाबे प्रत अल्चेल का दावा लेकिन विविन्यों अतरह के प्रमान भी है जो संकेत देते हैं कि हो सकता है कि रहने हरavic और आज हूं धर्ती पर आते हैं और फिर जाकते हैं कि क्या आपने कभी सोचा कि धरती पार ऐसे करने निशान और सूराग मिले है जो ना सिर्फ बहुत पुराने है वलकि वो इतने सठीक है कि यह सोचना मुश्किल है कि उस काल में लोगों ने वो सब बनाया होगा इसी करी में स्टोन हेंज के रर्सर से लेकर नाचका लाइन्स के सत्यता तक सब कुछ शामिल है आप देख रहे हैं BWB आज की विशय प्रूफ आफ एलियन ऐसा कुछ प्रमान जिससे सावित होता है कि एलियन्स यानी वीन ग्रह की जीब बेशक होते है हाली ही में 29 अप्रिल 2020 में USA के डिफेंस हेट क्वार्टर पेंटागन रिलीज किया है तीन ऐसा क्लासिफाइड फुटेज जो की 2001 से लेके 2070 तक फेक दिकलियर कर दिया गया था लेकिन पेंटागन ने इस पे आपना राय फेर से दिया है कि ये फेक बिलकुल नहीं है वेकिन रिफेंस के अपन लिफेंटाइड जोड़ दिया गया है हम लोग देख लेंगे वो फूटेज that's not an LNS though, is it? I do it's just an LNS, I see it but if there's a look at that thing it's a it's first tutti, tickle, that's one, tickle we got it woohoo एक रख बारे में तो आप लोग सुने ही होंगे जो पश्चमी अमरीका में नेवादा के दख्सीन में स्थीत हैं ये जगा में एंटरी इतना स्ट्रिक्ट है कि प्रेसिडेंट भी नहीं जा सकते हैं गूगल मैप भी ये जगा ठीक से शोर नहीं करते हैं अखिर इतना स्ट्रिक्ट नेस क्यों इसके पीछे है एलियन्स का अड़ा है और यहां चलता रहता है बहुत सारे सिक्रेट रिसार्च साइद एलियन्स यहां आते जाते रहते है और इस इलाखा के आसपास कई बार UFO साइटिंग भी हुआ है लेकिन USA गॉब्मेंट यह बोलके बात टाल देते है बार बार कि यह बस एक सिक्रेट एयरवेस है लेकिन वहां के कुछ रिटार साइटिस्ट और कुछ हैक्ट डेटा के वदलत यह सावित हुआ है कि यह एलियन्स का ही अड़ा है यह फुटेज भी एरिया 51 का है जहां पर हम लोग देख सकते है एक एलियन को अगर किसी को लग रहा है कि यह फुटेज कोई फिल्म से लिया हुआ है या एडिटेड है तो आप बिल्कुल गलत है अब इस फुटेज को नेट में भी जाज कर सकते है यह एरिया 51 का ही एक हैक्ट डेटा से मिला है यह जगा है रॉस्वेल न्यू मेक्सिको सन 1947 में किये गए एक दवे के मुताविक इस जगा पर एक UFO दुरगटना हुआ था जिसमें एक एलियन का डेट बोडी भी बरावत हुआ इस घटना को रॉस्वेल क्रेश भी कहा जाता है CIA का साइंटिस्ट किट क्रीन अपने डिटायर्मेंट के बाद ये घटना का हकीकत दुनिया के सामने लाए थे इसको रॉस्वेल इंसिडेंट एलियन आटोपसी भी कहा जाता है पिक्चर में देखे गए इस एलियन का ऑपरेशन किया जा रहा है एनके आटोपसी किया जा रहा है सिर्फ यही नहीं 1969 में एपलो 11 मिशन के दौरान नील आमस्ट्रोंग, एडविन अल्रीन और माइकल कॉलिन्स को भी चांद के फार साइड एनकी अंदेरे इससे में कुछ अजीव हरकत नजर आया था जो देखके यह लोग डर भी गए थे मार्च 2014 में अफगानिस्तने नान नहीं के जलालाबाद के रेगिस्तान में भी यूएस मिलिटरी के बेस कैम्प में देखा गया है यूएफो जिसका फिल्मिंग भी क्या गया था क्या सुपगा था बड़ाद में अ झाल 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 दोस्तो ऐसा भी हो सकता है कि हम लोग जिनको भगवान मानते हैं वो असल में एडियन्सी है जो इंसान से कई गुना ज़्यादा एडवांस्ट और डिवलप्ट है जो हम लोग को क्याद करके रखे हैं एक अल्गरिधम में शायद इसलिए ये पहली वन के रहे गया अब तक खेर ये चर्चे के विशय है इसको फार्मी परड़क्स या जू हाइपोथिसीज भी कहा जाता है इसके वारे में दूसरा कोई वीडियो में चर्चे करेंगे तो ये वीडियो यही तक मिलते है अगले वीडियो में अगर वी बढ़ जाता है